आज का जो हमारा टॉपिक है वो है acute pancreatitis और नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे chronic pancreatitis. अब pancreatitis acute मींस के acute अटैक होगा, इन्फ्लेमेशन होती है पैंक्रियाज की। इसमें ट्रिप्सिन जो है वो ट्रिप्सिनोजन इसका इम्बैलेंस हो जाता है, सो डाइजेशन शुरू हो जाती है पैंक्रियाटिक के ऑन टिश्यूज़ की। सो पैथोफिजियोलॉजी जो है वो हम इतनी डिस्कस नहीं करेंगे। जो मेन चीज़ें हमारे कंसर्न की हैं वो सबसे पहले कॉजेज़ हैं। कॉजेज़ में आ जाता है इसमें गॉल स्टोन और अल्कोहल, ये मेन है, लेकिन आपने ये याद रखना है कि पेशेंट जो पोस्ट ERCP जो है उसकी मेजर कॉम्प्लिकेशन जो है वो है acute pancreatitis. साथ कोई ड्रग्स हो सकते हैं लाइक स्टीरॉइड्स और थायजाइड डायूरेटिक्स, आल्सो कोई मम्स का इन्फेक्शन हो सकता है, कोई ऑटो इम्यून कॉज हो सकता है, कोई मेटाबॉलिक कॉज हो सकता है, कोई जो है वो ट्रॉमा हो सकता है। So these are different causes of acute pancreatitis. Features जिनके साथ पेशेंट आएगा, patient will present with severe upper abdominal pain, radiate किधर करेगी, बैक की तरफ। वो कहेगा जी मेरे upper area right upper quadrant में पेन है और वो पीछे की तरफ ऐसे लग रहा है जैसे पीछे भी दर्द हो रही है। अब रिलीव कैसे होगी, बैक पेन है so relieve by leaning forward to some extent. अब नोजिया और abdominal distension, these are non specific symptoms. तो जो चीज़ें जो साइन आपको जो मेजर पता होने चाहिए pancreatitis में वो ये है ग्रे टर्नर साइन और कोलन साइन। अब ग्रे टर्नर साइन ये होता है कि ब्लूइश कलरेशन होती है फ्लैंक्स की। अब होता है कि सब फेशियल ब्लीडिंग होती है जिसकी वजह से ये ब्लूइश डिस्कलरेशन हो जाती है। और कोलन साइन जो है वो फ्लैंक्स की थी, लेट्स से कि this is the umbilicus and these are the costal margins, so these are flank area. So अगर इधर कलरेशन होगी तो वो ग्रे टर्नर साइन, और अगर पेरी अम्बिलिकल डिस्कलरेशन है सो वो है कोलन साइन। अब सीवियरिटी चेक करने के लिए ये तीन चार क्राइटेरिया हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है रेंसन क्राइटेरिया। अब रेंसन क्राइटेरिया किस तरह करते हैं कि इसमें ग्यारह पैरामीटर होते हैं। एडमिशन के टाइम पाँच चेक करते हैं और छः उसके अड़तालीस घंटे बाद। एडमिशन के टाइम क्या क्या चेक करेंगे, सबसे पहले उसकी एज, एज जो है वो 55 से ऊपर है, डब्ल्यू बी सीज रेज्ड हैं, मोर देन सिक्स सिक्सटीन थाउजेंड है into ten to power nine, B S R जो है वो टू थाउजेंड से ज़्यादा है, एल डी एच सात सौ यूनिट्स और ए एस टी ढाई सौ यूनिट से ज़्यादा है। सो ये उसके पॉजिटिव क्राइटेरिया रेंसन के, अगर acute pancreatitis के ये आते हैं तो प्रोग्नोसिस सीवियर होता जाएगा। आफ्टर फोर्टी एट आवर्स चेक किया, क्या क्या आ जाएगा इसमें दे, आप देखें सारी मेजर मेजर चीज़ें हैं लाइक ब्लड शुगर लेवल हो गया और डब्ल्यू बी सीज। अब ये हेमेटोक्रिट जो है वो टेन परसेंट डिक्रीज़ किया है। अगर ब्लड यूरिया नाइट्रोजन नॉर्मली फोर्टी फाइव होता है तो डिफरेंट यूनिट्स होते हैं, so greater than five milligram per decilitre. Serum calcium level जो है वो लेस देन एट मिलीग्राम और एट्रियल जो ऑक्सीजन है वो नॉर्मली सेचुरेशन नाइन्टी टू तक होती है, लेकिन ये सिक्सटी मिलीग्राम मिलीमीटर एच जी से फॉल कर गई है। और बेस डेफिसिट कितना है? फोर मिली इक्विवेलेंट। सो ये आपको एक्चुअली याद ही करना पड़ेगा, लेकिन अगर आपको नॉर्मल वैल्यूज़ थोड़ी बहुत याद होंगी तो वो उससे ईजी हो जाएगा। और एस्टिमेटेड फ्लूइड सिक्वेस्ट्रेशन होती है सिक्स लीटर से ज़्यादा। सो अगर ये स्कोर छः से ज़्यादा है, लाइक ये क्राइटेरिया में ये स्कोर छः से ज़्यादा है, तो mortality rate will be increase. Glasgow score तीन से ज़्यादा और अपाची स्कोर जो है वो एट से ज़्यादा। ये एम सी क्यू के तौर पर याद रखें, these will not be asked in S C Q. या वार्ड में आपसे रेंसन क्राइटेरिया पूछ सकते हैं, सी आर पी वन फिफ्टी से ज़्यादा। सो ये है प्रोग्नोसिस के factors. Next thing is complication of acute pancreatitis. Local होती है और सिस्टेमिक होती है। लोकल कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकती है? पैंक्रियाटिक सीडोसिस्ट फॉर्मेशन है, सिस्ट में फिर अब्सेस बन सकती है और अब्सेस रैप्चर कर सकती है, नेक्रोसिस हो सकता है और एब्सेस के साथ साथ फ्लूइड भी एकुमुलेट हो सकता है। सो उसकी वजह से एसाइटिस और एफ्यूजन भी डेवलप हो सकती है। सिस्टेमिक डिफरेंट सिस्टम्स बॉडी के जीआई में आएंगे तो pancreatitis से ब्लीड हो सकती है, रेस्पिरेशन में एफ्यूजन की वजह से नमूनिया हो सकता है, सीवीएस में फ्लूइड लॉस की वजह से हाइपोटेंशन हाइपोवोलीमिया हो सकता है और फैट नेक्रोसिस जिसकी वजह से हाइपोकैल्सीमिया होता ही है कि फ्री फैटी एसिड्स कैल्शियम के साथ बाइंड कर जाते हैं क्योंकि लाइपेज की एक्टिविटी जो है वो इंक्रीज़ कर जाती है। सो उसकी वजह से क्या होता है कि फ्री फैटी एसिड्स जो हैं वो बाइंड करके कंबाइन कर जाते हैं कैल्शियम के साथ, तो ये स्पोनिफिकेशन का प्रोसेस हो जाता है। सो ये है फैट नेक्रोसिस। नेक्स्ट थिंग ये है कि इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेशन जो है वो pancreatitis अब्डोमिनल ऑर्गन है। So first thing will be A X R, so उसमें आएगा कोलोन कट ऑफ साइन, और जनरल एग्जामिनेशन में W B C as I said के क्राइटेरिया में है तो C B C, E S R और सी आर पी जो वन फिफ्टी से ज़्यादा, साथ वही क्राइटेरिया के blood urea nitrogen, creatinine, B S R, serum calcium, लेकिन स्पेसिफिक मार्कर जो है वो अमाइलेज और लाइपेज है, जिनमें भी लाइपेज मोर स्पेसिफिक है। और गोल्ड स्टैंडर्ड अब्डोमेन का जो लोअर एरियाज़ हैं लाइक लिवर ये एरियाज़ हैं, इनमें गोल्ड स्टैंडर्ड सीटी है, ट्राइफेजिक सीटी स्कैन करवाएंगे। और डायग्नोस्टिक लेप्रोटमी, ये जनरल और स्पेसिफिक इन्वेस्टिगेशन। मैनेजमेंट मैनेजमेंट अच्छा ये अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं लाइक अगर गॉल स्टोन्स की वजह से कोई प्रॉब्लम है तो, लेकिन गोल्ड स्टैंडर्ड आपने याद रखना है कि सीटी है। मैनेजमेंट में यह है कि acute pancreatitis है, acute अटैक है, कोई सीवियरिटी हो सकती है तो एडमिट करें पेशेंट को आईसीयू में, और फर्स्ट थिंग जो आईसीयू में करते हैं वो आई आईवी फ्लूइड्स और पेन किलर्स और ऑक्सीजन और प्रोफिलैक्टिक एंटीबायोटिक्स ये आपने दे दी, पेशेंट को स्टेबल कर दिया, उसके वाइटल्स मॉनिटर कर दिए, सीवीपी मेंटेन कर ली।
अब acute pancreatitis के लिए जो है वो पेशेंट वॉमिटिंग और नाजिया के साथ आ रहा है तो नेजोगैस्ट्रिक एस्पिरेशन और एंटरल फीडिंग करेंगे। अब ग्लूकोज रेज्ड है as I said in Ranson criteria तो उसके लिए हाइपरग्लाइसीमिया। सो ये बेसिक चीज़ें जो हैं वो आपको वन बाय वन आप पेशेंट इमरजेंसी मैनेजमेंट की वही है। अब आ जाते हैं कॉज पे। अगर गॉल स्टोन्स है सो ई आर सी पी और कोलिसिस्टेक्टमी, अगर एब्सेस है तो drainage due to with C C P C T. और सर्जरी, सर्जरी क्या है कि पेंक्रियाटिक नेक्रो नेक्रोसिस हुआ है तो नेक्रोस्टमी, डिब्राइडमेंट, नेक्रोस्टमी आपने कर देनी है ताकि जो है वो मोर कॉम्प्लिकेशंस डेवलप ना हो। नेक्स्ट जो है वो है chronic pancreatitis. Chronic pancreatitis irreversible होती है, इसमें डिस्ट्रक्शन पेंक्रियाज की, एक्सोक्राइन पेंक्रियाज मेनली, क्योंकि एंडोक्राइन जो है वो डायबिटीज़ से रिलेटेड होते हैं। एटियोलॉजी में मेजर एटियोलॉजी इसमें अल्कोहल है, acute में गाल स्टोन्स होती है विद अल्कोहल, इसमें 90% कॉज जो है वो अल्कोहल का होता है। साथ साथ कोई अदर ऑटो इम्यून या रिकरेंट acute pancreatitis या कोई duct obstruction like sphincter sphincter of Oddi की स्टेनोसिस है जहाँ पे pancreatic duct with common bile duct open होती है। क्लिनिकल फीचर इसमें प्रोलॉन्ग्ड और परसिस्टेंट पेन होती है जस्ट लाइक acute, लेकिन इसमें परसिस्टेंट पेन होती है और वो माइल्ड होती है। इसमें रिकरेंट एपिसोड्स होते हैं। वेट लॉस होता है क्योंकि patient can't take anything by mouth, so anorexia हो जाता है, फीडिंग पे पेन होती है ना। साथ जो है पेंक्रियाटिक एंजाइम्स और प्रोटीन माल अब्जॉर्प्शन की वजह से स्टीटोरिया होता है due to pancreatic enzyme deficiency, so fat malabsorption नहीं होती, प्रोटीन माल अब्जॉर्प्शन नहीं होती और एडवांस केस में एंडोक्राइन पेंक्रियाज भी डैमेज हो सकते हैं जिसकी वजह से डायबिटीज़ होता है। जब एग्जामिनेशन करेंगे सो एपिगैस्ट्रिक टेंडरनेस और पिगमेंटेशन बैक और अबडोमन पे मिलेगी due to chronic use of hot bottle, so erythema ab igne होता है इसमें। कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या डेवलप हो सकती हैं? सीडोसिस्ट और पेंक्रियाटिक एसाइटिस बोथ acute और chronic में डेवलप होती हैं, लेकिन इसमें कॉमन बाइल डक्ट इन्वॉल्व हो सकती है, इसकी वजह से ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस हो सकता है, ड्यूडेनल स्टेरोसिस जिसमें जो है वो ड्यूडेनल ये ओपन होते हैं ड्यूडेनम में, साथ गैस्ट्रिक आउटलेट ऑब्स्ट्रक्शन या फिर कोई स्ट्रक्चर डेवलप हो सकता है और it can also lead to pancreatic cancer. Investigations for diagnosis जो है वो हम ultrasound, C T, X-ray, M R C P for the gall stone checking, E R C P ये करवाते हैं uh, और हमें कैल्सिफिकेशन मिलती है अल्ट्रासाउंड और सीटी पे हमें चेन ऑफ लेक पैटर्न्स मिलता है ड्यू टू अल्टरनेटिव स्टेनोसिस और डायलिटेशन। और पेंक्रियाटिक फंक्शन चेक करने के लिए हम प्योर पेंक्रियाटिक जूस कलेक्ट करते हैं आफ्टर सेक्रेटिन इंजेक्शन। ये गोल्ड स्टैंडर्ड है लेकिन ये सेल्डमली यूज़ होता है। पेंक्रियाटिक इलास्टेज जो है वो कम हो जाता है, साथ जो है वो ला, लास्ट में पेंक्रियाटिक लॉरल टेस्ट होता है, that's not that important. Last में इसमें मैनेजमेंट जो है वो ये है कि आपने major risk factor like alcohol और स्मोकिंग को अवॉइड करना है, साथ एनाल्जेसिक्स और dietary fat restriction due to preventing टू प्रिवेंट स्टीटोरिया और साथ पीपीआई दे सकते हैं। अब पेंक्रियाटिक एंजाइम्स रिप्लेस करने हैं, उसके लिए पेंक्रियाटिक एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी देनी है और अगर पेन बहुत सीवियर है तो सीलियक ब्लॉक भी दे सकते हैं। एंडोस्कोपिक थेरेपी और सर्जिकल अप्रोच ये है कि एंडोस्कोपिक इसलिए करते हैं कि हम पेंक्रियाटिक डक्ट में जो स्ट्रक्चर है या कोई डक्टल ऑब्स्ट्रक्शन है या कोई स्टोन है उसको रिमूव कर सकें और सीडोसिस्ट को ड्रेन कर सकें। और सर्जरी में पेंक्रियाटिक पेंक्रियाटेक्टमी या पेंक्रियाटिक और ड्यूडेनोस्टमी जेजुनोस्टमी। अब ऑटोइम्यून जो कैंसर को मिमिक करता है, कैंसर पेंक्रियाटिक कैंसर, वो इसलिए डिफ्रेंशिएट इस तरह करेंगे कि वो ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स को रिस्पॉन्ड करता है, कैंसर नहीं करता, और इसमें रिकरेंट अटैक्स नहीं होते acute pancreatitis के। ये chronic pancreatitis का ही एक फॉर्म है जो कैंसर को मिमिक करती है। और इसमें आईजीजी और हमें आईजी जो है वो फोर रेज मिलेंगे जब हम ब्लड टेस्ट करवाएंगे।